नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। राज्य में छह जिलों में होने वाले जिला परिषद के चुनाव के लिए कौन-कौन से प्रत्याशी मैदान में हैं, यह तस्वीर कल साफ हो गई। सभी प्रत्याशी अपने अपने क्षेत्र में चुनाव प्रचार के लिए मैदान में उतरे थे और आपको बता चले, परिषद की स्थिति देखें तो यहाँ इक्यावन वार्ड पर कुल 128 उम्मीदवार जो हैं वो मैदान में हैं और खास बात यह है कि इस बार पुरुषों से ज्यादा महिलाएं इस चुनाव में मैदान में उतर रही हैं। इसके पीछे कारण जयपुर जिला प्रमुख की सीट सामान्य महिला के लिए आरक्षित होना है। जयपुर जिले के इक्यावन वार्डों में से 28 वार्ड ऐसे हैं जहां प्रमुख पार्टी भाजपा और कांग्रेस के बीच सीधी टक्कर है। यहां केवल इन दो पार्टी के अलावा तीसरा और कोई उम्मीदवार मैदान में नहीं है। 20 वार्ड ऐसे हैं जिनमें त्रिकोणीय मुकाबले देखने को मिल रहे हैं। तीसरे मोर्चे के दौर पर राजस्थान में तेजी से उभर रही राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी ने पहली बार जिला परिषद जयपुर में अपने उम्मीदवार मैदान में उतारे। बारह उम्मीदवारों में से सात महिलाएं हैं। भाजपा से अलग होने के बाद सांसद हनुमान बेनीवाल ने इस पार्टी का गठन किया था। पार्टी का ज्यादातर फोकस जो है आपको बताते चले वो ग्रामीण क्षेत्रों पर ही है। इसी को देखते हुए जयपुर जिला परिषद में इस बार पार्टी ने अपने उम्मीदवार खड़े कर दिए। कोतवाली पुलिस युवक से मोबाइल लूटने के मोबाइल में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। दोनों ही आला दर्जे के बदमाश हैं जो पूर्व में भी कई मोबाइल लूट व चोरी के मामले में गिरफ्तार किए जा चुके हैं। पुलिस ने बताया है कि आरोपी आमीन आवारगर्दी में ज्यादा रहता था और पूर्व में भी चोरी, मोबाइल लूट के मामले पकड़े जा चुका था और परिजनों व पत्नी के कई बार समझाने के बाद भी वह नहीं सुधरा, जिस पर उसकी पत्नी उसे छोड़कर पीहर चली गई। आमीन व गौरव पिछले कई सालों से पक्के दोस्त बने हुए थे। आपको बताते चले, स्मैक गांजे का नशा करने के दोनों शौकीन हैं। इसी शौक के चलते दोनों में दोस्ती हुई थी। दोनों मजदूरी का काम करते थे, लेकिन नशे के शौक के कारण काम पर कम ही जाते थे। नशे की तलब होने पर जेब में पैसे नहीं होते तो दोनों लोगों को अकेला देख उनके मोबाइल छीन कर भाग जाते थे और उससे मिलने वाली रकम से अपने लिए नशे का इंतजाम करते थे। तो आपको बताते चले, सर्विस टैक्स कार्यालय में तैनात जीएसटी के सुपरिटेंडेंट का एक तरफा प्यार सुर्खियों में बना हुआ। सेल टैक्स के महिला वकील के यहाँ कार्यरत युवती से शादी की जिद पर अड़ा। सुपरिटेंडेंट द्वारा लगातार फोन करने से महिला वकील तनाव में है। जब महिला वकील गुमानपुरा थाने में शिकायत करने पहुंची तो उस दौरान भी जीएसटी सुपरिटेंडेंट का फोन आया। महिला वकील ने स्पीकर ऑन करके बात की और सीआई को फोन पकड़ा दिया। आपको बताते चले, इस पर अधिकारी ने सीआई से भी अकड़कर बात की। सीआई ने बताया कि अधिकारी शराब के नशे में लग रहा है। महिला वकील ने जीएसटी सुपरिटेंडेंट हुकुमचंद मीणा पर आरोप लगाते हुए शिकायत जो है वो दर्ज करा दी है। साथ में बातचीत की रिकॉर्डिंग भी दे दी गई है, जिसमें सुपरिटेंडेंट काम के बदले युवती को अपने पास भेजने की बात कर रहा था।
बद्रीनाथ धाम की तीर्थ यात्रा शुरू करने की मांग पर कांग्रेस शुक्रवार को बद्रीनाथ धाम कूच कर रही है। इस कूच में स्थानीय लोग भी शामिल होंगे और पूर्व मंत्री राजेंद्र भंडारी के नेतृत्व में बद्रीनाथ कूच किया जा रहा है। आपको बताते चलें, प्रदर्शनकारियों ने पुलिस ने पांडुकेश्वर में रोक दिया है, जहां प्रदर्शनकारियों और पुलिसकर्मियों के बीच नोकझोंक हो रही है। इस कूच को देखते हुए पुलिस प्रशासन की ओर से पांडुकेश्वर में बद्रीनाथ हाईवे पर बैरिकेडिंग लगाई गई है। यहां करीब 200 पुलिसकर्मियों की तैनाती की गई है। वहीं बद्रीनाथ धाम में भी यात्रा संचालन जो है को लेकर आज स्थानीय लोगों का धरना प्रदर्शन का कार्यक्रम है। आपको बताते चले, इससे पहले भी कई बार स्थानीय लोगों ने चारधाम यात्रा शुरू करने की मांग को लेकर प्रदर्शन किया। भारत तिब्बत व्यापार की गवाह रही उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले की नेलांग घाटी में स्थित ऐतिहासिक गरतांग गली की सीढ़ियों का देश दुनिया के पर्यटक दीदार करने लगे। गरतांग गली की सीढ़ियों को का पुनर्निर्माण कार्य जुलाई महीने में पूरा किया जा चुका है और गरतांग गली की लगभग 150 मीटर लंबी सीढ़ियां अब नए रंग में नजर आ रही हैं। 11,000 फीट की ऊंचाई पर बनी गरतांग गली की सीढ़ियां इंजीनियरिंग का नायाब नमूना है। उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के बाद इस लकड़ी के सीढ़ीनुमा पुल को बंद कर दिया गया था। अब करीब उनसठ सालों बाद वह दोबारा पर्यटकों के लिए खोल दिया गया है। कोरोना गाइडलाइन और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए एक बार में 10 ही लोगों को पुल पर भेजा जा रहा है। पेशावर में आए पठानों ने 150 साल पहले इस पुल का निर्माण किया था। आज़ादी से पहले तिब्बत के साथ व्यापार के लिए उत्तरकाशी में नेलांग वैली होते हुए तिब्बत ट्रैक बनाया गया था। यह ट्रैक भैरव घाटी के नज़दीक खड़ी चट्टान वाले हिस्से में लोहे की रॉड गाड़कर और उसके ऊपर लकड़ी बिछाकर तैयार किया गया था। इस रास्ते में ऊन, चमड़े से बने कपड़े और नमक लेकर तिब्बत से उत्तरकाशी के बाड़ा हाट पहुंचाए जाते थे। इस पुल से नेलांग घाटी का रोमांचक दृश्य दिखाई देता है। उत्तराखंड के लगभग सभी इलाकों में शुक्रवार तड़के से बारिश लगातार जारी है। आपको बताते चले, राजधानी देहरादून में तो गुरुवार देर रात से बारिश हो रही है। इससे तापमान में गिरावट आई है, लोगों को गर्मी से राहत मिली हुई है। वहीं कहीं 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 जलभराव भी देखने को मिल रहा है। रुद्रप्रयाग जिले में सुबह से बारिश हो रही है। गंगोत्री राष्ट्रीय राजमार्ग और बद्रीनाथ गौरीकुंड गौरीकुंड राजमार्ग बंद पड़ा हुआ है। वहीं भारत चीन सीमा पर जोशीमठ, मलारी और इसके साथ साथ हाईवे सातवें दिन भी अवरुद्ध पड़ा रहा। आज नीति घाटी में हेली सेवा शुरू होनी थी, लेकिन मौसम खराब होने के कारण हेलीकॉप्टर गौचर से उड़ान नहीं भर पाया था। चमोली जिले में देर रात से हो रही बारिश अभी भी जारी है। बारिश होने से मौसम में ठंडक आ गई है। राज्य में मैदान से लेकर पहाड़ तक शुक्रवार को हल्की से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग की ओर से जारी की गई रिपोर्ट के मुताबिक राज्य के कुछ इलाकों में जहां हल्की बारिश होगी, वहीं कई ऐसे इलाके भी हैं जहां भारी से बहुत भारी बारिश की संभावना।
तो देश में कोरोना संक्रमण के मामलों में उतार चढ़ाव लगातार जारी है। बीते 24 घंटे की अगर बात करें तो 24 घंटों में जो आंकड़े हैं वो ऊपर नीचे होते हुए नजर आ रहे हैं। 24 घंटे में छत्तीस हजार पाँच सौ इकहत्तर नए मामले दर्ज किए गए। इस दौरान 540 लोगों की जान चली गई। कोरोना से रोजाना मरने वालों की संख्या में बढ़ोतरी जारी है। बीते कुछ दिनों से यह आंकड़ा 530 के आसपास रहता था, लेकिन शुक्रवार को संक्रमण से 540 लोगों ने दम तोड़ दिया। वहीं 36,740 संक्रमित मरीज इस बीमारी को मात देकर आपको बताते चलें घर वापस लौट चुके हैं। सक्रिय मरीजों की तादाद अभी तीन लाख तिरसठ हजार के पास, जो 150 दिन में सबसे कम है। आईसीएमआर के अनुसार 19 अगस्त को अठारह लाख छियासी हजार दो सौ इकहत्तर लोगों की कोरोना से जांच की गई है और स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़े के मुताबिक कोरोना से ठीक होने वालों की दर जो है संतानवे दशमलव पाँच चार फीसदी। इससे पहले गुरुवार को कोरोना के छत्तीस हजार चार सौ एक नए मामले सामने आए थे और 530 लोगों की जान गई थी। आज पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की 77वीं जयंती है। इस मौके पर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और उनके बेटे राहुल गांधी ने श्रद्धांजलि अर्पित की। दिल्ली स्थित वीरभूमि पहुंचकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने पूर्व पीएम और अपने स्वर्गीय पिता राजीव गांधी को नमन किया है और उनकी जयंती के मौके पर पुष्पांजलि भी अर्पित की है। आपको बताते चले, इस मौके पर उनके साथ लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी और कांग्रेस के वरिष्ठ गुलाम नबी आजाद, शक्ति सिंह गोहिल समेत कई अन्य कांग्रेसी नेता भी मौजूद रहे। भारत रत्न राजीव गांधी की जयंती कांग्रेस सद्भावना दिवस के रूप में मनाती है। देश भर में भारतीय युवा कांग्रेस के कार्यकर्ता इस दिन सेवा और सद्भाव का कार्य करते हैं। भारत रत्न राजीव गांधी की जयंती जो है वो कांग्रेस सद्भावना दिवस के रूप में मनाती है। आपको बताते चलें, देश भर में भारतीय युवा कांग्रेस के कार्यकर्ता सद्भावना दिवस पर पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित कर याद करते हैं। केंद्र के खिलाफ विपक्षी एकजुटता दिखाने के लिए आज कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी के नेतृत्व में बैठक बुलाई गई। बैठक में 15 दल शामिल होंगे। बैठक शाम 5 बजे वर्चुअली तौर पर आयोजित की गई है। बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, तमिलनाडु के CM M K Stalin, Maharashtra CM Uddhav Thackeray, NCP प्रमुख शरद पवार समेत विपक्षी दलों के बड़े नेता इस बैठक में शामिल होंगे। आपको बताते चलें, आम आदमी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी को इस बैठक के लिए न्योता नहीं भेजा गया है। दरअसल इसी महीने की शुरुआत में ममता बनर्जी का दिल्ली दौरा हुआ था। दिल्ली दौरे के दौरान बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सोनिया गांधी समेत कई अन्य नेताओं से मुलाकात की थी। विपक्षी नेताओं से मुलाकात कर ममता बनर्जी ने केंद्र को बता दिया था कि विपक्ष इतना कमजोर नहीं है जितना कि सरकार जो है वो समझ रही है। ममता सोनिया की मुलाकात ने यह साफ कर दिया था कि विपक्षी दल आगामी विधानसभा चुनाव एक साथ मिलकर लड़ने की योजना बना रहे हैं।